जय हिंद साथियों, स्वागत है आपको हमारे चैनल Pcs Darpan पे। आज का सेशन जो देख रहे हैं दोस्तों, इसमें संपूर्ण 2023 का करंट अफेयर हम लोग करने वाले हैं, जो अति महत्वपूर्ण है। सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ये महत्वपूर्ण होने वाला करंट अफेयर का सेशन, जिसमें टॉप 100 प्लस एमसीक्यू रहने वाला है, उसका एनालिसिस करते हम लोग चलेंगे, ठीक है। तो देख सकते हैं जनवरी से लेके अब तक के जितने भी करंट अफेयर बनेंगे हम लोग पार्ट बाई पार्ट लेके आएंगे, लेकर आएंगे, जिसमें देख रहे हैं ये पार्ट वन है, फिर हम लोग नेक्स्ट सेशन लेके आएंगे। तो आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों, सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। तो आइए इस सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं और अपने दोस्तों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ठीक है, संपूर्ण करंट अफेयर 2023 का सेशन को। एक और बात बताएं दोस्तों, यह जो सेशन होने वाला है बाईलैंग्वेज रहेगा, ठीक है, इंग्लिश और हिंदी, जिसमें आपको समझ में आता है वो पढ़िए, ठीक है ना। देखिए क्वेश्चन है क्या दोस्तों, लोकसभा में महिला आरक्षण बिल अभी बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है दोस्तों। लोकसभा में महिला आरक्षण बिल जो है नारी शक्ति वंदन अधिनियम किसने पेश किया है? तो यह लोकसभा में महिला आरक्षण बिल किसने पेश किया है? तो आपको बताएं दोस्तों, अर्जुन राम मेघवाल की है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन इसका बी है। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखिए दोस्तों। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है इससे कि केंद्रीय कानून मंत्री अभी वर्तमान में है, ठीक है। इससे पहले किरण रिजिजू थे, अभी वर्तमान में हमारे की जो है केंद्रीय कानून मंत्री कौन है? तो अर्जुन राम मेघवाल है ना। एक सौ अट्ठाईसवें संविधान संशोधन विधेयक महिला आरक्षण बिल लोकसभा में पेश किए हैं। और बता दें महिला आरक्षण बिल को जो है नारी शक्ति वंदन अधिनियम के नाम से जाना गया है। इस अधिनियम में लोकसभा और राज्यसभा विधानसभाओं में महिलाओं के लिए 33% जो सीट पर जो है आरक्षण का प्रावधान है और ये पास भी हो चुका है। आप लोग को प्रतियोगिता दर्पण के सेशन में मैंने पढ़ा दिया है कि 400 कितने दोस्तों, चार सौ चौवन वोटों से ये, ये जो है पास हो चुका है, जिसमें टोटल वोट कितने थे दोस्तों, चार सौ छप्पन वोट थे, जिसमें पक्ष में कितने पड़े थे, चार सौ चौवन, मात्र दो जो है दोस्तों विपक्षी पड़ा हुआ था, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है कि रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ कौन बनी है? तो रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ कौन बनी है दोस्तों? यह है जया वर्मा सिंह, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है इसका। इनसे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए क्या है कि इंडियन रेलवे जो है, भारतीय रेलवे, यह इसकी स्थापना कब होती है दोस्तों? 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में। और उस समय गवर्नर जनरल कौन था दोस्तों हमारे देश का? तो उस समय इंडिया में कौन था गवर्नर जनरल दोस्तों? बता दें आपको, लॉर्ड डलहौजी था, है ना। अठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने तक सबसे पहली बार चला था। मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। इसका रेलवे मंत्री अभी वर्तमान में है अश्विनी वैष्णव, है ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, भारत के ऐसे पहले स्पेसक्राफ्ट का नाम क्या है जिसने अंतरिक्ष से पहली सेल्फी ली है? तो यह पहला स्पेसक्राफ्ट का नाम क्या है दोस्तों? इसका नाम है आदित्य एल वन, है ना। तो यह भी भारत के द्वारा छोड़ा गया। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन बी है। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखिए क्या बनता है दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण है ये क्वेश्चन, है ना। आदित्य एल वन ने लैग्रेंज बिंदु जो है एल वन, एल वन इसका नाम दिया गया है लैग्रेंज के लिए, है ना। पहुंचने के रास्ते में सूर्य और चंद्रमा की तस्वीरें खींचकर इसरो को भेजी है। इसने पृथ्वी और चंद्रमा के साथ सेल्फी भी ली है। कब लॉन्च हुआ था आदित्य एल वन? तो बता दें इसे 2 सितंबर 2023 को लॉन्च किया गया। P S L V C fifty seven से लॉन्च किया गया, है ना। और एक्सएल वर्जन रॉकेट से श्रीहरिकोटा से सतीश धवन स्पेस सेंटर से यह लॉन्च किया गया था, ठीक। चार माह बाद दोस्तों, चार माह बाद पंद्रह लाख किलोमीटर दूरी तय कर Aditya L one, L one point पे पहुंच जाएगा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय मूल के किस व्यक्ति को सिंगापुर के नौवें राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? तो राष्ट्रपति भी वर्तमान में कौन बने हैं दोस्तों, यह बता दें आपको। तो राइट आंसर ऑप्शन इसका बी है। क्या नाम है इनका? थर्मन शनमुगरत्नम है, है ना। थर्मन शनमुगरत्नम अभी वर्तमान में सिंगापुर के राष्ट्रपति बने हैं। तो अभी बताइए प्रधानमंत्री कौन है सिंगापुर के, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है दोस्तों, सिंगापुर की राजधानी क्या है? सिंगापुर सिटी, है ना। मुद्रा क्या है? सिंगापुर डॉलर यहाँ की मुद्रा है सिंगापुर का। देखिए प्रधानमंत्री कौन है दोस्तों, तो ली सिन लंगू है यहाँ के। ली सिंग लुंग जो है प्रधानमंत्री है वर्तमान में सिंगापुर के। और राष्ट्रपति कौन बने हैं दोस्तों, तो राष्ट्रपति बने हैं थर्मन शनमुगरत्नम, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये कि इजराइल के दोबारा से प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो देखिए दोस्तों इजराइल और गाजा पट्टी अभी वर्तमान में वहाँ पे बहुत ही भयानक युद्ध चल रहा है, क्योंकि वहाँ से पाँच हज़ार दस हज़ार ऐसे लगभग रॉकेट ही छोड़े जा रहे हैं, ठीक है ना, हमास के द्वारा। तो वो अभी युद्ध से ग्रसित देश है दोस्तों, ठीक है। तो देखिए वहाँ पे भी वर्तमान में जो है इजराइल के इजराइल के कौन प्रधानमंत्री बने हैं, तो आपको देख ही रहे हैं यहाँ पे दोस्तों, फिर से पता चल रहा है कि बेंजामिन नेतन्याहू वहाँ के वर्तमान में फिर से दोबारा प्रधानमंत्री चुने गए हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट इनसे जुड़े कि राजधानी क्या है दोस्तों, जेस जेरूसलम है ना। जेरूसलम के लिए ही इशारा हो रहा है यहाँ पे, राजधानी के लिए ही। प्रधानमंत्री भी वर्तमान में कौन है, बेंजामिन नेतन्याहू। मुद्रा क्या है, मुद्रा मुद्रा इसका है नई सेकेल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मुद्रा इसका नई सेकेल जो है इसराइल की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, हाल ही में एकादिवसीय क्रिकेट में सबसे तेज तेरह हजार रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो कौन बन गए हैं दोस्तों, ये एटीन नंबर टी शर्ट से पता ही चल रहा है, जर्सी नंबर, यह जो है विराट कोहली है दोस्तों, है ना। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन सी है।
और बताएं दोस्तों, एशिया कप जो है एकादिवसीय में 20 साल बाद जो है भारत जीती है, ठीक, न्यूजीलैंड से। किससे जीता है दोस्तों? न्यूजीलैंड से जीता है। इससे पहले दोस्तों 2003 से अभी तक जितने भी विश्व कप हुए हैं ओडीआई वाले, उसमें न्यूजीलैंड से एक भी बार भारत नहीं जीता था। तो 20 साल बाद जो है भारत जीता है न्यूजीलैंड से। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखिए, विराट कोहली ने एकादिवसीय क्रिकेट में सबसे तेज तेरह हजार रन बनाए हैं। उन्होंने सचिन तेंदुलकर की 321 पारी का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। विराट कोहली ने सिर्फ 277 पारियों में तेरह हजार रन बनाए हैं, जबकि सचिन तेंदुलकर कितने में? 321 पारियों में इन्होंने यह रिकॉर्ड बनाया था। और एक और बात है दोस्तों कि रिकॉर्ड जो है इनके नाम भी है, तो बता दें इनका जो है ओडीआई में सेंचुरी कितना हो गया दोस्तों, तो इनका ओडीआई में सेंचुरी हो गया है 48 विराट कोहली का, जबकि सचिन तेंदुलकर का कितना है दोस्तों? 49 है, है ना, 400 समथिंग मैच खेलने पे, और इनका 272 मैच खेलने पे दोस्तों 48 सेंचुरी मार चुके हैं विराट कोहली। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए, एफ आई एच है ना, एफ आई एच जो है मेंस हॉकी वर्ल्ड कप 2023, यह जो है किसने खिताब जीत लिया है? तो यह खिताब कौन जीता है दोस्तों? यह खिताब जो है जर्मनी ने जीत लिया है। राइट आंसर ऑप्शन ए है, जर्मनी ने जीता है पुरुष हॉकी 2023 का खिताब। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए दोस्तों, यह भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में खेले गए फाइनल में जर्मनी ने गत चैंपियन जो है बेल्जियम को शूट आउट 5-4 से हरा दिया है। इसी के साथ जर्मनी ने 3 बार वर्ल्ड कप यह जीत लिया है। पहला 2002 में जीता था, दूसरा 2006 में और अब किधर 2023 में जीत लिया है। तो 3 बार यह जर्मनी ने जीत लिया। उपविजेता बेल्जियम रहा है। उपविजेता कौन है? बेल्जियम। देखिए आयोजन कहाँ पे हुआ? भारत के उड़ीसा राज्य के भुवनेश्वर शहर में हुआ। और संस्करण क्या है? 15वां संस्करण। शुभंकर क्या था दोस्तों? तो ओली था, शुभंकर ओली था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के महान फुटबॉलर पेले का 82 वर्षों की उम्र में निधन हो गया है? तो ये कहाँ के थे दोस्तों? यह जो थे ब्राजील के प्लेयर है, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है, जो अब नहीं रहे। ब्राजील के दिग्गज फुटबॉलर जो है, इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए कि ब्राजील के दिग्गज फुटबॉलर पेले का मात्र 82 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया है। वह वर्ष उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ बासठ और 1970 के 3 विश्व कप जीतने वाले एकमात्र खिलाड़ी थे। उन्नीस सौ अंठावन के टूर्ना टूर्नामेंट के बाद उन्हें जो है ओरी ओरी या फिर उसे कहिए the king उपनाम दिया गया था। इनको क्या उपनाम दिया गया था दोस्तों उन्नीस सौ अंठावन के टूर्नामेंट के बाद? ओ री या फिर कहिए the king, है ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, जूरिख डायमंड लीग में नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीत लिया है? तो जूरिख डायमंड लीग जो हुआ है दोस्तों, इसमें नीरज चोपड़ा देख रहे हैं यहाँ पे, ये कौन सा खिताब जीत लिए हैं? यह जो जीते हैं सिल्वर जीते हैं, रजत है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है। से जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, नीरज चोपड़ा जूरिख में डायमंड लीग जो है मीटिंग में बता दें आपको पचासी दशमलव सात एक मीटर थ्रो के साथ दूसरे स्थान पर रहे, ठीक है। नीरज बुडापेस्ट में विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट बने थे। नेक्स्ट आइए कि हाल ही में महिलाओं के लिए गृह लक्ष्मी योजना किस राज्य ने शुरू किया है? तो यह कौन शुरू किया दोस्तों? कर्नाटक गृह लक्ष्मी योजना, तो यह शुरू किया है कर्नाटक ने। राइट आंसर ऑप्शन सी है इसका। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, कर्नाटक की राज्य सरकार ने मैसूर में महिलाओं के लिए एक सामाजिक कल्याण योजना गृह लक्ष्मी योजना शुरू की है। इसके तहत एक परिवार की महिला मुखिया को सरकार से प्रति माह कितना दोस्तों, प्रति माह जो है दो हजार रुपये मिलेंगे, है ना, मात्र एक महिला को एक परिवार में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भारतीय फिल्म एवं टेलीविज़न संस्थान जो है F T H F T F T I I के अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? तो एफ टी आई आई के जो film and television institute of India होता है, इसका फुल फॉर्म दोस्तों एफ टी आई आई का, तो इसे कौन बने हैं, इसका अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया है? तो यह बने हैं आर माधवन, है ना। तो राइट आंसर बी है। इससे पहले कौन थे दोस्तों? प्रवेश परेश रावल थे, है ना। इससे पहले परेश रावल थे, अभी कौन है वर्तमान में? आर माधवन है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, उन्हें रॉकेटरी द नाम्बी इम्पैक्ट से अपने निर्देशन की शुरुआत की। इस फिल्म ने 69वें राष्ट्रीय पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार जीता है। भारतीय फिल्म एवं टेलीविज़न संस्था के बारे में जानिए, इसकी स्थापना कब होता है दोस्तों? तो 1960 ईस्वी की स्थापना होती है। इसे पहले फिल्म इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था। यह पुणे में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? पुणे, महाराष्ट्र में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए कि press information press information press information bureau P I B press information bureau के नए प्रमुख कौन बने हैं? इसके नए प्रमुख कौन बने हैं दोस्तों? मनोज मनीष देसाई बने हैं ना। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन डी है, मनीष देसाई। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, मनीष देसाई जो है इंडियन इंफॉर्मेंस सर्विसेज जो है आई आई एस अधिकारी हैं। इंडियन इंफॉर्मेशन सर्विसेज सर्विस के अधिकारी हैं। इससे पहले वह सेंट्रल ब्यूरो ऑफ कम्युनिकेशन यानी सीबीसी के प्रमुख भी थे। पीबीआई के बारे में देखिए, इसकी स्थापना होती है 1919 को। मुख्यालय कहाँ पे दोस्तों? तो नई दिल्ली में है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में डूरंड कप 2023 किसने जीत लिया है? तो डूरंड कप 2023 कौन जीता है दोस्तों? डूरंड कप 2023 जीता है मोहन बगान, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है, मोहन बगान जीत लिया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, मोहन बगान डूरंड कप इतिहास में सत्रह खिताब जीतने वाले पहली टीम बन गई है। ईस्ट बंगाल सोलह खिताब के साथ डूरंड कप में दूसरी सबसे सफल टीम है। यह टूर्नामेंट का एक सौ बत्तीसवां संस्करण है। कौन सा संस्करण था? एक सौ बत्तीसवां संस्करण था। और बताइए दोस्तों, जो मोहन बागान है और ईस्ट बंगाल है, यह दोनों जो है सोलह सोलह मैच जीती थी, जिसमें मोहन बागान फाइनल में जीतकर कुल सत्रह मैच जीत चुका है और सेकंड पे कौन है? ईस्ट बंगाल, जो सोलह मैच अभी तक जीता हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीतिका श्रीवास्तव किस देश में भारत की पहली महिला प्रभारी बनी? तो गीतिका श्रीवास्तव किस देश में भारत की पहली महिला प्रभारी बनी? पाकिस्तान में बनी है ना दोस्तों। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अटल स्मारक कहाँ बनाया जाएगा? कहाँ पे बनाया जाएगा अटल स्मारक? अटल स्मारक बनेगा ग्वालियर, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है, ग्वालियर में बनने वाला है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, मध्य प्रदेश के ग्वालियर में पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का स्मारक बनाया जाएगा। ग्वालियर शहर जो है पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्मस्थली है। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। राज्यपाल वर्तमान में है मंगू भाई सी पटेल है। मुख्यमंत्री है शिवराज सिंह चौहान। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मध्य प्रदेश में पहले सोलर सिटी का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो मध्य प्रदेश में पहले सोलर सिटी का उद्घाटन कहाँ पे किया गया दोस्तों? यह किया गया सांची में, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है सांची। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए कि पीएम नरेंद्र मोदी ने 2070 तक देश के हर राज्य में एक सोलर सिटी विकसित करने का लक्ष्य रखा है। 2070 तक राज्य में एक सोलर सिटी विकसित करने का लक्ष्य रखा है हर राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि किस राज्य ने भारत की पहली नीलगिरी तहर प्रोजेक्ट शुरू किया है? तो यह कौन राज्य है कि नीलगिरी तहर परियोजना शुरू किया है? यह राज्य है Tamil Nadu. Right answer option A है।
इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए कि इसका उद्देश्य जो है राजकीय पशु के मूल आवास को बहाल करना और उसकी आबादी को स्थिर करना है ना। और तमिलनाडु सरकार ने नीलगिरी तहर परियोजना की घोषणा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि दुनिया की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया है? तो दुनिया की सबसे ऊंची नटराज की प्रतिमा जो है इसका अनावरण कहाँ पे किया गया है? यह किया गया है दोस्तों नई दिल्ली में, है ना, दिल्ली में किया गया है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए कि भारत जो है, भारत मंडपम में नटराज की 27 फुट, कितना दोस्तों, 27 फीट ऊंचा प्रतिमा स्थापित की गई है, जो नई दिल्ली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का स्थल है। इसका निर्माण जो है तमिलनाडु के तंजावुर जिले में स्वामी मलाई में मूर्तिकार जो है राधा कृष्णन राधा कृष्णन स्थापति स्थापति और उनकी टीम ने यह 27 फीट ऊंची प्रतिमा नटराज की बनाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि दुनिया का पहला पोर्टेबल अस्पताल आरोग्य मैत्री क्यूब कहाँ लॉन्च किया गया है? तो यह कहाँ पे लॉन्च किया गया है दोस्तों? यह लॉन्च किया गया है गुजरात में, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए कि भारत ने दुनिया का सबसे छोटा इमरजेंसी अस्पताल तैयार किया है। इसे आरोग्य मैत्री क्यूब नाम दिया है। युद्ध के दौरान में या फिर डिजास्टर की लोकेशन पर अस्पताल को ले जाकर ऑपरेशन थिएटर को 8 से 10 मिनट में तैयार किया जा सकता है, है ना, जिससे मरीजों को समय पर उपचार किया जा सकेगा। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया गया दोस्तों? यह मनाया गया है 8 सितंबर को, है ना, लिटरेसी डे इंटरनेशनल। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस प्रतिवर्ष 8 सितंबर 2023 को, मतलब प्रतिवर्ष 8 सितंबर को मनाया जाता है, है ना। और इस वर्ष का थीम क्या है 2023 का? तो इस वर्ष का थीम है परिवर्तनशील दुनिया के लिए साक्षरता को बढ़ावा देना, टिकाऊ और शांतिपूर्ण समाज की नींव का निर्माण करना। विषय के तहत अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया गया है ना। और इंग्लिश में यहाँ पे थीम है, ठीक है। नेक्स्ट है कि ब्राजील के उनचालीसवें राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? तो उनचालीसवें राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ लिया है दोस्तों? यह शपथ लिए हैं लुला डा सिल्वा ली है ना, लुला डा सिल्वा लिए हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है इसका।
इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए कि लूला जो है, लुइज इनासियो लूला डा सिल्वा ने ब्राज़ील के उनचालीसवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। देखिए ब्राज़ील के बारे में देखिए, इसका राजधानी है ब्राजीलिया, मुद्रा क्या है? ब्राजीलियन रियल है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भारत की अध्यक्षता में अठारहवां जी ट्वेंटी समिट का थीम क्या है? तो अठारहवां जो जी ट्वेंटी हुआ है दोस्तों, उसका थीम क्या है? उसका थीम देख रहे हैं यहाँ पे क्या है, है ना, इतना बड़ा, तो राइट आंसर ऑप्शन ए है इसका, वसुधैव कुटुंबकम, है ना। इसका अर्थ क्या होता है? एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य, है ना, वसुधैव कुटुंबकम का, one earth one family one future. Next आता है अठारहवें जी ट्वेंटी के शेरपा का नाम बताइए। तो अठारहवें जो है जी ट्वेंटी के शेरपा का नाम क्या है? तो इस शेरपा का नाम है अमिताभ कांत, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है। इनसे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट, जी ट्वेंटी के शेरपा अमिताभ कांत है। शेरपा एक तरह से इस आयोजन को लेकर देश के भीतर सारी इमरजेंसियों और विदेशी एजेंसियों, जो देश के भीतर सारी एजेंसियों और विदेश एजेंसियों, विदेशी एजेंसियों के बीच सामंजस्य बनाए का, बनाने का मुख्य काम करता है, है ना, शेरपा, शेरपा। नेक्स्ट है कि हाल ही में बिहार का स्टेट आइकन किसे नियुक्त किया गया है? तो बिहार का स्टेट आइकन कौन नियुक्त किए गए हैं? मैथिली ठाकुर नियुक्त की गई है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है, मैथिली ठाकुर। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भारत अपनी पहली अपशिष्ट से हाइड्रोजन परियोजना कहाँ स्थापित करेगा? भारत अपनी पहली अपशिष्ट से हाइड्रोजन परियोजना कहाँ पर स्थापित करेगा? तो यह स्थापित करेगा दोस्तों पुणे में, है ना। राइट आंसर ऑप्शन ए है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए कि पुणे नगर निगम द ग्रीन विलियंस के साथ कचरे को, कचरे का उपयोग करेगा और इस प्रयोग करने, करने योग्य ग्रीन हाइड्रोजन में परिवर्तित भी इसे कर देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 का महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो महिला एकल का खिताब कौन जीता है दोस्तों? तो यह जीती हैं कोको गॉफ जीती है ना, यह अमेरिका की है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है। और पुरुष में कौन जीता है दोस्तों? तो पुरुष में जीते हैं नोवाक जोकोविच, है ना। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 में अमेरिका की कोको गॉफ ने पहली बार महिला एकल खिताब जीत लिया है। फाइनल मुकाबले में उन्होंने बेलारूस की आर्यन साबालेंका को, साबालेंका को हराकर यह खिताब जीती हैं। नेक्स्ट आइए, यूएस ओपन 2023 का पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? बता ही दिया अभी दोस्तों, नोवाक जोकोविच जीते हैं।
Important point, US Open tennis tournament 2023 में सर्बिया के हैं ये प्लेयर नोवाक जोकोविच ने पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है। फाइनल मुकाबले में उन्होंने रूस के डेनियल मेदवेदेव को हराया है। किसे हराया है? डेनियल मेदवेदेव को। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन कि चांद पर चंद्रमा थ्री के लैंडिंग पॉइंट का नामकरण क्या किया गया है? तो चांद पर जो है चंद्रयान थ्री के लैंडिंग पॉइंट का नामकरण क्या किया गया है? इसका नामकरण किया गया है दोस्तों शिव शक्ति पॉइंट नाम दिया गया है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है, शिव शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि हाल ही में चुनाव आयोग ने किस राज्य में मिशन 929 शुरू किया है? तो किस राज्य ने यह मिशन शुरू किया है? चुनाव आयोग ने, चुनाव आयोग किया है और यह किस राज्य में किया है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया किस राज्य में शुरू किए हैं? यह शुरू किए हैं त्रिपुरा में, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, भारत के चुनाव आयोग के बारे में जानिए। इसका गठन कब होता है दोस्तों? तो 1950 में, 25 जनवरी 1950 में, 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू होता है, उससे एक दिन पहले इसका गठन होता है भारत के चुनाव आयोग का, है ना। मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में। प्रथम कार्यकारी कौन थे? तो कुमार सेन थे, है ना, सुकुमार सेन। पूर्ववर्ती कार्यकारी इससे पहले कौन थे? तो सुशील, सुशील चंद्रा थे। वर्तमान में कौन है? राजीव कुमार, है ना। इससे पहले सुशील चंद्रा थे, सबसे पहले सुकुमार सेन थे, वर्तमान में राजीव कुमार है चुनाव आयोग के अध्यक्ष, है ना। नेक्स्ट है कि इसरो गगनयान मिशन के लिए किस महिला रोबोट को अंतरिक्ष में भेजने को तैयार कर रहा है? तो गगनयान मिशन के लिए किस महिला रोबोट को अंतरिक्ष में भेजने का तैयारी कर रहा है? वायोमित्र, है ना, वायोमित्र है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, चंद्रयान तीन की सफलता के बाद भारत अगला मिशन गगनयान, है ना। इसका मकसद यह तय करना है कि मानव मिशन के बाद, मानव मिशन के बाद, मानव मिशन के समय यह स्पेसक्राफ्ट उसी रूट से लौट, लौटे जिससे गया है, है ना, जिससे गया है उसी से वापस आए, तो यह मानव मिशन के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट ये होगा, हेल्पफुल होगा, है ना। जिस स्पेसक्राफ्ट की सफल टेस्टिंग के बाद एक महिला रोबोट वायोमित्र को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा, वह इंसान की तरह सारी एक्टिविटीज़ कर सकेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि हाइड्रोजन, हाइड्रोजन से संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला देश कौन है? तो हाइड्रोजन से चलने वाला हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला देश कौन है दोस्तों? तो इसका पहला देश है चाइना है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है चीन। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए कि चीन हाइड्रोजन संचालित शहरी ट्रेनों का लॉन्च करने वाला एशिया का पहला, दुनिया का दूसरा देश बन गया है। सितंबर 2022 में हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेनों की शुरुआत करने वाला जर्मनी विश्व का पहला देश है ना। जर्मनी विश्व का पहला देश है जो हाइड्रोजन से चलाने वाला ट्रेन बनाया। नेक्स्ट में कौन आया? तो चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो दुनिया का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम कहाँ पे बना है दोस्तों? यह बना है ओडिशा राज्य में, है ना। भारत के ओडिशा राज्य में बना है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। और क्रिकेट स्टेडियम भी भारत में ही सबसे बड़ा नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में, गुजरात में पड़ता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, मुख्यमंत्री जो है नवीन पटनायक है ओडिशा के वर्तमान में। ओडिशा के राउरकेला में दुनिया के सबसे बड़े समर्पित हॉकी स्टेडियम का उद्घाटन किया गया है। इस स्टेडियम में भारत में होने वाले, होने जा रहे पुरुष हॉकी विश्व कप का आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, किस देश ने पहले कर्नाटक कल्चरल फेस्टिवल की मेजबानी की है? किस देश ने पहले कर्नाटक कल्चरल फेस्टिवल की मेजबानी की है? तो यह किस देश ने किया है दोस्तों? श्रीलंका ने किया है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, श्रीलंका की राजधानी कोलंबो है। अभी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा ये ऋण में घिरा हुआ है कोलंबो श्रीलंका। मुद्रा क्या है? श्रीलंका रूपी है। राष्ट्रपति कौन है? रानिल विक्रमसिंघे। प्रधानमंत्री कौन है? दिनेश गुणवर्धने। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भारत का कौन सा राज्य देश का पहला फुल डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य बन गया है? तो भारत का कौन सा राज्य जो है पहला फुल डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य बन गया है, जो लिटरेसी में सबसे आगे रहता है दोस्त, वही राज्य होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है इसका, है ना। केरल है, टॉप से नंबर वन पे रहता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, केरल राज्य भारत का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य बना है। केरल भारत का एकमात्र ऐसा राज्य है जिसने इंटरनेट का अधिकार यानी द राइट टू इंटरनेट का अपना नागरिकों के फंडामेंटल राइट्स के रूप में घोषित किया है। ये आपको अधिकार है इंटरनेट यूज़ करने का, है ना। नेक्स्ट आता है कि किस राष्ट्रीय उद्यान को पहली महिला फील्ड निर्देश मिलेगी? तो किस राष्ट्रीय उद्यान को, किस राष्ट्रीय उद्यान को पहली महिला फील्ड निर्देशक मिलेगी? तो यह किस, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है जिसको मिलेगी? यह जो है काजीरंगा नेशनल पार्क है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है। काजीरंगा नेशनल पार्क किस राज्य में है दोस्तों? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, है ना। खबरों में रहा किलाउआ किलाउआ ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो किलाउआ ज्वालामुखी जो है यह किस देश में है दोस्तों? यह बता दे यू एस ए में है, हवाई में पड़ता है। तो राइट आंसर ऑप्शन इसका सी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, अमेरिका के हवाई राज्य में स्थित किलाउआ ज्वालामुखी को ग्रह पर सबसे सक्रिय ज्वालामुखी में से एक माना जाता है। इसके पड़ोसी जो है मौना लोआ दुनिया का सबसे बड़ा ज्वालामुखी है ना। मौना लोआ जो है दुनिया का सबसे बड़ा ज्वालामुखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भारत का पहला ए आई स्कूल कहाँ लॉन्च किया गया है? तो किस राज्य में भारत का पहला ए आई स्कूल जो है लॉन्च किया गया दोस्तों? यह लॉन्च किया गया है केरल में, है ना, क्योंकि लिटरेसी में सबसे आगे रहता है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, भारत का पहला एआई स्कूल केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में लॉन्च किया गया है। स्कूल स्कूल जो है शांतिगिरी विज्ञान भवन सीखने के अनुभव को बेहतर बनाने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई प्रौद्योगिकियों का उपयोग करता है। एआई स्कूल का उद्देश्य छात्रों को तकनीकी के रूप में तकनीकी रूप से संचालित शैक्षणिक अनुभव को प्रदान करना है। सबसे पहले एआई स्कूल कक्षा जो है आठ से बारह तक के छात्रों के लिए होगा। नेक्स्ट है कि मिस अर्थ 2023 का खिताब किसने जीता है? तो मिस अर्थ 2023 का खिताब कौन जीते हैं दोस्तों? तो प्रियन सेन जीती है। राइट आंसर ऑप्शन सी है, प्रियन सेन। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, प्रियन सेन जो है वियतनाम में भारत के प्रतिनिधित्व करी हैं और मिस अर्थ 2023 का कार्यक्रम का आयोजन दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में हुआ था। मिस अर्थ 2023 का जो कार्यक्रम है यह दिल्ली के जवाहरलाल स्टेडियम में शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में खबरों में देखा गया ऑपरेशन मुस्कान किस शहर में लागू किया गया था? तो ये किस शहर में लागू किया गया दोस्तों ऑपरेशन मुस्कान? बता दें आपको मुंबई में, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है मुंबई। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, गृह मंत्रालय की परियोजना ऑपरेशन मुस्कान के तहत इस साल 2023 इस साल 2023 अब तक पुलिस में 5000 से भी अधिक नाबालिगों को बचाया है, है ना। इस उद्देश्य इस उद्देश्य इसका उद्देश्य है कि लापता बच्चों को ढूंढना, उन्हें बचाना और पुनर्वास करना, यानी फिर से उनको आवास पे भेजना। नेक्स्ट है कि वन नेशन वन इलेक्शन एक कमेटी का गठन किया है, इसका अध्यक्ष किसे बनाया गया? तो वन नेशन वन इलेक्शन पर एक कमेटी का गठन किया गया है, इसका अध्यक्ष किसे बनाया गया दोस्तों? इसका अध्यक्ष बने हैं रामनाथ कोविंद, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है, जो वर्त जो अभी वर्तमान है दोस्तों ये पूर्व राष्ट्रपति हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, केंद्र सरकार ने एक राष्ट्र एक चुनाव वन नेशन वन इलेक्शन की संभावना तलाशने के लिए पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में एक समिति की गठन की है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि राष्ट्रीय युवा दिवस किसकी जयंती के उपलक्ष्य में मनाते हैं? तो राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तो 12 जनवरी को मनाया जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यह जो है स्वामी विवेकानंद जी के जयंती पर मनाया जाता है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, भारत में प्रतिवर्ष स्वामी विवेकानंद जी की जयंती पर राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। उन्हें अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में धर्म सम्मेलन में अपना प्रसिद्ध भाषण दिया था, जो पूरे तालियों के गूंज से वो हॉल उठ चुका था। उनका नाम जो है, माफ़ कीजिएगा, उनका जन्म जो है 12 जनवरी अठारह सौ तिरसठ को हुआ था। उनका मूल नाम क्या था? उनका मूल नाम था नरेंद्र नाथ दत्त, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि किस भारतीय कैंसर विशेषज्ञ ने रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 का खिताब जीता है? तो यह कौन जीते हैं दोस्तों? डॉक्टर रवि कन्नन जीते हैं ना। राइट आंसर ऑप्शन बी है डॉक्टर रवि कन्नन। इनसे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, यह एशिया का सर्वोच्च सम्मान है। इसे नोबेल पुरस्कार के समक्ष माना जाता है। यह पुरस्कार एशिया क्षेत्र में परोपकार और सामाजिक सेवा के लिए व्यक्तियों या संगठनों को प्रतिवर्ष दिया जाता है ना। इसका स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में फिलीपींस के तीसरे राष्ट्रपति जो रेमन मैग्सेसे की याद में दी गई थी, रेमन मैग्सेसे की याद में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भारत का पहला 5G सक्षम ड्रोन किस टेक स्टार्टअप के द्वारा विकसित किया गया? तो यह किस टेक स्टार्टअप के द्वारा विकसित किया गया है 5G सक्षम ड्रोन? यह जो है आईजी ड्रोन्स के द्वारा विकसित किया गया है ना। राइट आंसर ऑप्शन सी है। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, tech startup firm AI drones जो है हाल ही में भारत के पहले 5G सक्षम ड्रोन को विकसित किया है, जो वर्टिकल टेक ऑफ लैंड में सक्षम है। इस ड्रोन को स्काई वॉक नाम दिया गया है, जिसका उपयोग रक्षा और चिकित्सा अनुप्रयोगों की अतिरिक्त अन्य क्षेत्रों में भी किया जा सकता है। नेक्स्ट है कि यूक्रेन शांति शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ पर आयोजित हुआ है? यूक्रेन शांति शिखर सम्मेलन 2023 यह कहाँ पे आयोजित हुआ है दोस्तों? सऊदी अरब में आयोजित हुआ है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि इस सम्मेलन का उद्देश्य जो है रूस यूक्रेन युद्ध का हल निकालना और शांति स्थापित करना है। भारत की अध्यक्षता अजीत डोभाल राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कर रहे हैं, जो एनएसए है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा सुरक्षा बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इसके नए अध्यक्ष बने हैं संजय कुमार अग्रवाल, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है संजय कुमार अग्रवाल। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, संजय कुमार अग्रवाल सीबीआईसी के अध्यक्ष के रूप में विवेक जौहरी के जगह लिए हैं। यह वित्त मंत्रालय के अंतर्गत राजस्व विभाग का एक हिस्सा है।
सीबीआईसी का फुल फॉर्म होता है central board of indirect taxes and customs. इसकी स्थापना होती है एक जनवरी उन्नीस को। मुख्यालय है इसका नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मिस यूनिवर्स 2022 का विजेता किसे चुना गया है? तो मिस यूनिवर्स 2022 का विजेता कौन चुनी गई है? यह चुनी गई है आर बोनी ग्रेबियल, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है, जो कहाँ की है दोस्तों? तो इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, यूएसए की आर कहाँ की है? अमेरिका की है ना। आर बोनी ग्रेबियल जो है इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स पेटेज का विजेता चुनी गई है। पिछला विजेता भारत के हरनाज संधू थी, जो किस राज्य से संबंधित है दोस्तों? हरियाणा से संबंधित है, ठीक है ना, हरनाज संधू। नेक्स्ट है, फाइव जी तकनीक लागू करने वाला पहला अंतरिक्षी जिला विदिशा किस राज्य में स्थित है? तो विदिशा जो है यह किस राज्य में है दोस्तों? विदिशा जो फाइव जी तकनीक लागू करने वाला पहला अंतरिक्ष जिला बना है मध्य प्रदेश में, है ना। राइट आंसर ऑप्शन सी है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, विदिशा जो है मध्य प्रदेश का पहला अंतरिक्षी जिला है जिसने उद्यमियों को उद्यमियों में उद्यमियों उद्यमियों द्वारा आपूर्ति किए गए इनोवेटिव 5G उपयुक्त टेक्नोलॉजी का टेक्नोलॉजी को अपनाया है। नेक्स्ट आता है, नासा ने दुनिया के पहले सुपरसोनिक विमान एक्स एक्स फिफ्टी नाइन को क्या उपनाम दिया है? नासा ने दुनिया के पहले सुपरसोनिक विमान जो है एक्स फिफ्टी नाइन को क्या उपनाम दिया है? तो इसका उपनाम भी क्या दिया है दोस्तों? उपनाम दिया है son of Concorde. Son of Concorde क्यों नाम दिया है? देखिए इसका तो राइट आंसर इसका ऑप्शन डी है। से जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? अमेरिका की जो है लॉकहीड मार्टिन ने नासा के लिए X fifty nine quiet supersonic technology विमान को बनाने का काम पूरा किया है। एक्स फिफ्टी नाइन विमान जो है पृथ्वी पर किन्हीं दो बिंदुओं के बीच लगभग दो घंटा में यात्रा कर सकेगा। किन्हीं दो बिंदुओं के बीच पृथ्वी पर किन्हीं दो बिंदुओं के बीच लगभग दो घंटा में यात्रा कर सकेगा। यह लगभग 1500 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ेगा। कितना दोस्तों? 1500 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से यह उड़ान भरेगा एक्स फिफ्टी नाइन विमान। नेक्स्ट है कि हाल ही में हुन हुन मानेट किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो हुन मानेट जो है दोस्तों यह किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? यह बने हैं कंबोडिया के। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है कंबोडिया। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, आपको एक और बात बता दें दोस्तों, यह कंबोडिया जो है ना, यहाँ पे अभी हाल फिलहाल में इससे पहले दोस्तों यह इससे पहले इनके पिताजी इनके पिताजी जो थे वो प्रधानमंत्री थे, ठीक है। अब वहाँ पे जो है दोस्तों अब इनकी शासन चलेगी कंबोडिया में हुन मानेट की।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है इसका, कंबोडिया की राजधानी कहाँ है दोस्तों? नोम पेह में। मुद्रा क्या है? कंबोडियन राइल है, है ना, कंबोडियन रियल है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि किस अंतरिक्ष एजेंसी ने अपना चंद्रन, अपना चंद्रयान मिशन, अपना चंद्रयान मिशन जो है लूना 25, लूना 25 लॉन्च किया है। तो यह कौन लॉन्च किया है दोस्तों? तो रूस के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो रूस का क्या है दोस्तों? रूस का है रोस्कोमोस है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए दोस्तों, यह अंतरिक्ष यान चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास वोगुस, वोगुस्लवास्की क्रेटर पर उतरेगा और चंद्रमा की तरह सतह पर ऑक्सीजन की खोज करेगा। साथ ही लूना 25 चंद्रमा की आंतरिक संरचना पर भी रिसर्च करेगा। आपको यह बता दें कि लूना 25 स्पेसक्राफ्ट नियंत्रण से बाहर होने के बाद चंद्रमा की सतह पर क्रैश हो गया, यानी यह असफल रहा रूस का जो है लूना 25। नेक्स्ट है कि किस एयरलाइन, किस एयरलाइन कंपनी ने द विस्टा नाम से अपना नया लोगो लॉन्च किया है? तो कौन लॉन्च किया है दोस्तों? यह किया है एयर इंडिया ने, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, एयर इंडिया के बारे में जानते हैं। इसकी स्थापना होती है 1932 में, मुख्यालय है नई दिल्ली, संस्थापक कौन है? जहांगीर रतन जी दादा भाई, दादा भाई टाटा है, है ना। सीईओ कौन है? तो कैंपबेल विल्सन, अध्यक्ष वर्तमान में एन चंद्रशेखरन। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये कि वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाले सबसे युवा बल्लेबाज कौन है दोस्तों? तो यह सबसे युवा बल्लेबाज कौन है? शुभमन गिल है ना। राइट आंसर ऑप्शन ए है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, शुभमन वनडे में दोहरा शतक लगाने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बन गए हैं। शुभमन गिल दोहरा शतक बनाने वाले शतक लगाने वाले भारत के पांचवें बल्लेबाज बन गए हैं। वह अब सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग, रोहित शर्मा, ईशान किशन के साथ विशेष क्लब में शामिल हो गए हैं। नेक्स्ट है कि कहाँ विश्व के सबसे ऊंचे रेलवे ब्रिज पर राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया है? तो यह कहाँ पे फहराया गया है? विश्व के सबसे ऊंचे रेलवे ब्रिज पर राष्ट्रीय ध्वज को फहराया गया है। कहाँ पे फहराया गया है दोस्तों? यह फहराया गया है जम्मू कश्मीर में, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए कि हाल ही में किसे यूके सांसद के द्वारा सशक्त महिला आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो यह किसे सम्मानित किया गया दोस्तों? यह सम्मानित किया गया है मायरा ग्रोवर को, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है मायरा ग्रोवर। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, हाल ही में भारतीय मूल की मायरा ग्रोवर को यूके सांसद के द्वारा सशक्त महिला आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये कि पाकिस्तान के नए कार्यवाहक प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो ये कार्यवाहक के रूप में अभी कौन बने हैं दोस्तों?
पाकिस्तान के, क्योंकि इससे पहले नवाज शरीफ जो थे वो भी इस पद का त्याग दे दिए हैं। तो अभी वर्तमान में कौन बने हुए हैं? अभी अनवर उल हक बने हुए हैं ना। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है, कार्यवाहक है। नेक्स्ट है कि हाल ही में नेहरू ट्रॉफी बोट रेस का सिक्सटी नाइनवा संस्करण कहाँ होगा? तो यह सिक्सटी नाइनवा संस्करण कहाँ पे होगा दोस्तों? सिक्सटी नाइनवा संस्करण बता दें आपको, केरल में होगा, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है। इंपॉर्टेंट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों कि हाल ही में न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं दोस्तों? यह बने हैं क्रिस हिपकिंस, है ना, क्रिस हिपकिंस बने हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, चिप्पी के रूप में विख्यात हिपकिंस ने कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। न्यूजीलैंड के वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है? क्रिस हिपकिंस। राजधानी है वेलिंगटन, मुद्रा है New Zealand dollar. Next question है, गणतंत्र दो हज़ार गणतंत्र दिवस 2024 किस देश के राष्ट्रपति को मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होंगे? तो यह किस देश के राष्ट्रपति को मुख्य अतिथि के रूप में शामिल किया जाएगा भारत में? तो यह जो है अमेरिका के राष्ट्रपति हैं जो बाइडन को। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन को अगले साल 26 जनवरी 2024 को भारत के गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि बनाने का निर्णय दिया है। इससे पहले 26 जनवरी 2023 के मुख्य अतिथि कौन थे? मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतह अल सीसी थे। नेक्स्ट है, पराक्रम दिवस किस स्वतंत्रता सेनानी की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? तो पराक्रम दिवस जो है यह देख सकते हैं सुभाष चंद्र बोस जी के, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जयंती के उपलक्ष्य पे पराक्रम दिवस मनाया जाता है। पराक्रम दिवस इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? पराक्रम दिवस प्रसिद्ध स्वतंत्रता योद्धा जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। प्रतिवर्ष 23 जनवरी को देश पराक्रम दिवस मनाता है ताकि लोगों, विशेष रूप से युवाओं को संघर्ष और चुनौतियों का सामना करने के लिए प्रेरित किया जा सके। नेक्स्ट है कि हाल ही में एशियाई खेलों के उद्घाटन समारोह में भारतीय दल का ध्वजवाहक किसे बनाया गया है? तो हाल ही में एशियाई खेलों का उद्घाटन समारोह में भारतीय दल का ध्वजवाहक किसे बनाया गया है? तो यह किसे बनाया गया है दोस्तों? ए और बी दोनों को। तो लवलीना बोरगोहेन और हरमनप्रीत दोनों को बनाया गया है ना, हरमनप्रीत और लवलीना बोरगोहेन को। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, उन्नीसवां जो एशियाई गेम्स हुआ है इसका तेईस सितंबर दो हज़ार तेईस सितंबर 2023 से लेकर के 8 अक्टूबर 2023 तक का मैच हुआ है और चीन के हांगकांग में हुआ। कहाँ पे दोस्तों? चीन के हांगकांग शहर में हुआ है। एशियाई खेलों का प्रत्येक जो है चार साल पे आयोजन किया जाता है। आरंभ उन्नीस सौ इक्यावन में कहाँ पे हुआ था दोस्तों? भारत के नई दिल्ली में शुरू किया गया था। और एशियाई खेल जो है का ऑर्गेनाइजर जो है ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया है, ओ सी ए है। और बताइए दोस्तों उन्नीसवां एशिया गेम्स का आयोजन जो है इससे जुड़े हमने पहले से एक टॉपिक बना रखा है, यदि आप नहीं देखें उसे जरूर देखिए, लगभग 22 या 25 मिनट का है वीडियो, ठीक है। आप बोलिए इसका जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है, बहुत इंपॉर्टेंट है उन्नीसवां एशियाई गेम्स है ना, उसे जरूर से जरूर देखिए एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि हाल ही में आईसीसी की ओडीआई रैंकिंग में शीर्ष गेंदबाज कौन बने हैं? तो शीर्ष गेंदबाज कौन बने हैं दोस्तों? तो यह बने हैं मोहम्मद सिराज, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पुराने संसद भवन को किस नाम से संबोधित किया है? तो पुराने संसद भवन जो है उसका क्या नाम रखे हैं? संविधान सदन नाम रखे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। से जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, पुराने संसद भवन को संविधान सदन के नाम से पुकारे जाने का सुझाव प्रधानमंत्री ने दिया। नए संसद भवन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किए। वास्तुकार कौन है? तो विमल पटेल। निर्माण टाटा ग्रुप। पहला राष्ट्रीय ध्वज जगदीप धनखड़ जो वर्तमान में हमारे देश के उपराष्ट्रपति हैं और राज्यसभा के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट है कि हाल ही में, हाल ही में अभ्यास ऑपरेशन सजग किसके द्वारा आयोजित हुआ है? तो यह किसके द्वारा आयोजित हुआ है ऑपरेशन अभ्यास सजग? यह जो बता दें आपको भारतीय तटरक, भारतीय तटरक्षक बल इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा किया गया है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, ऑपरेशन सजग तटीय सुरक्षा को बढ़ाने के लिए सभी, सभी जो है हितधारकों को शामिल करने के लिए संचालित किया एक अभ्यास है। भारतीय तटरक्षक बल के बारे में देखिए, इसकी स्थापना होती है 1978 को, मुख्यालय है नई दिल्ली में, अध्यक्ष वर्तमान में है राकेश पाल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोप का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी जो है माउंट एटना किस देश में फटा है? तो यूरोप का जो है, यूरोप कॉन्टिनेंट का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी का क्या नाम है? माउंट एटना। यह किस देश में फटा है यह बताना है दोस्तों, है ना। तो यह किस देश में फटा है तो बता दें, यह जो है इटली में फटा है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है। इसे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, एटना जो है, एटना ज्वालामुखी इटली के सिसिल, सिसिली के पूर्व तट में है। इसकी ऊंचाई लगभग दोस्तों तीन हजार तीन सौ सत्तावन मीटर है, लगभग फीट में देखा जाए तो ग्यारह हजार फीट है। यह यूरोप में सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी और विश्व स्तर पर सबसे सक्रिय ज्वालामुखियों में से एक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्बन लाइट मेट्रो ट्रैवल नामक पहल किसने शुरू किया है? तो कार्बन लाइट मेट्रो ट्रेवल नामक पहल किसने शुरू किया है दोस्तों? तो यह शुरू किए हैं कौन? यह जो शुरू किए हैं, यह शुरू करने वाले हैं दिल्ली मेट्रो शुरू किया है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है इसका। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए क्या है कि Delhi metro carbon metro travel नाम से नई परियोजना शुरू कर रहा है। इसका उद्देश्य जो है लोगों को कार्बन उत्सर्जन के लिए प्रति जागरूक करना है ताकि हर व्यक्ति भारत के शून्य कार्बन उत्सर्जन के लक्ष्य में योगदान दे सके, है ना। भारत ने 2070 तक इस लक्ष्य को पाने की समय जो है सीमा तय रखा है। कब तक? 2070 तक इसे पाने का लक्ष्य रखा है भारत ने, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है कि कौन सा देश फीडे वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 का मेजबानी करेगा? तो कौन देश है जो फीडे वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 का मेजबानी करेगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, कजाकिस्तान करेगा, है ना। तो राइट आंसर है option B, Kazakhstan. Important point देखिए, फीडे का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? इंटरनेशनल चेस फेडरेशन होता है ना। इसकी स्थापना कब होती है? 20 जुलाई 1924 को होता है। मुख्यालय इसका कहाँ है? स्विट्जरलैंड के लासेन में है। अध्यक्ष अभी कौन है? तो आर्केडी डरोर कोचिव है, है ना, डोर कोचिव। उपाध्यक्ष कौन है? विश्वनाथन आनंद, जो कहाँ के हैं दोस्तों? भारत के, है ना। एक और इम्पोर्टेंट नोट्स क्या है देखिए यहाँ पे कि नॉर्वे के 5 बार के विश्व चैंपियन कहाँ के दोस्तों? नॉर्वे के 5 बार के विश्व चैंपियन जो है मैग्नस कार्लसन ने फीडे विश्व कप फाइनल के पहले टाई ब्रेकर में भारत के 18 वर्षीय जो है ग्रैंड मास्टर आर प्रगनंदा, यानी रमेश बाबू इनका पूरा नाम है, रमेश बाबू प्रगनंदा को हरा कर यह खिताब अपने नाम कर लिए हैं। कौन? तो मैग्नस कार्लसेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये कि देश का पहला ऐसा राज्य जहां के सरकारी अस्पताल में फ्री आईवीएफ होगा, तो यह कौन से राज्य में शुरू किया गया है फ्री आईवीएफ? तो यह शुरू किया गया है गोवा में, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है इसका, right answer option C Goa. Important point देखिए इससे जुड़े हुए कि गोवा जो है देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जहां पे फ्री आईवीएफ ट्रीटमेंट होगा। मुख्यमंत्री वहां के वर्तमान में कौन है गोवा के? तो प्रमोद सावंत है ना। प्रमोद सावंत ने सोमवार को गोवा मेडिकल कॉलेज में असिस्टेंट रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी एआरटी और आईयूआई फैसिलिटी को लॉन्च किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये कि किस अभिनेत्री, किस बॉलीवुड अभिनेत्री को एतिहाद एयरवेज ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो एतिहाद एयरवेज जो है दोस्तों ये यूएई का है, है ना, एतिहाद एयरवेज। और किस अभिनेत्री को बनाया है? तो कैटरीना कैफ को बनाया है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है इसका। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए क्या है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में दोस्तों कि संयुक्त अरब अमीरात यूएई की एयरलाइंस जो है एतिहाद एयरवेज ने भारतीय अभिनेत्री जो है कैटरीना कैफ को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाने की घोषणा किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल इकतालीसवां भारतीय स्थल कौन बना है? तो इकतालीसवां भारतीय स्थल जो बना है वर्ल्ड हेरिटेज साइट में वह है शांति निकेतन। राइट आंसर है ऑप्शन बी है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि हाल ही में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल बयालीसवां बयालीसवां भारतीय स्थल कौन बना है? अब टोटल जो है भारत में कितने वर्ल्ड हेरिटेज साइट हो गए हैं? फोर्टी टू हो गए हैं। तो यह बयालीसवां कौन बना है दोस्तों? बयालीसवां बता दें आपको, होयसाल होयसाल मंदिर बना है जो कहाँ पे है? कर्नाटका में है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, होयसाल मंदिर, इसे जो है हेलेवीडु मंदिर के भी नाम से भी जाना जाता है ना। क्या नाम है इसका? हेलेवीडु। इसका निर्माण जो है बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी में होयसाल राजाओं के द्वारा किया गया था। यह मंदिर जो है शिव और विष्णु को समर्पित है, भगवान शिव और भगवान विष्णु को समर्पित है। यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या होता है? The United Nation Education Scientific and Cultural Organisation होता है। इसका फॉर्मेशन कब होता है दोस्तों? तो इसका स्थापना जो होता है 16 नवंबर 1945 को होता है। इसका हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय कहाँ पे है? तो फ्रांस के पेरिस में है। इसके अभी हेड कौन है? तो इसके अभी जो डायरेक्टर जनरल हैं वो है ऑडरी एजुली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये कि सर्वश्रेष्ठ जो अभिनेत्री के लिए ऑस्कर नामांकन पाने वाली पहली एशियाई महिला कौन बनी है? तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए ऑस्कर नामांकन पाने वाली एशियाई महिला कौन बन गई है? एशियाई महिला बनी है मिशेल योह बनी है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है मिशेल योह। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, मिशेल योह अपनी film the everything everywhere all at once के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का ऑस्कर नामांकन पाने वाली पहली एशियाई बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में एशिया पुरुष कप 2023 किसने जीत लिया है? तो एशिया पुरुष कप कौन जीते हैं क्रिकेट में? तो यह जीते हैं भारत, है ना। राइट आंसर ऑप्शन ए है। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, भारत ने कोलंबो में श्रीलंका के 10 विकेट से हराकर एशिया कप 2023 का खिताब जीत लिया है। यह भारत का आठवां एशिया कप खिताब था, है ना। मैन ऑफ द मैच कौन थे? मोहम्मद सिराज थे। और man of the series Kuldeep Yadav. और मैन ऑफ मैच का सर्वश्रेष्ठ कैच किसे दिया गया था? रविंद्र जडेजा को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्या कि पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 में मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो पंद्रहवां जो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन है इसकी मेजबानी दक्षिण अफ्रीका करेगा। राइट आंसर ऑप्शन सी है। ब्रिक्स में कितने देश होते हैं? ब्रिक्स में पाँच देश होते हैं, ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। पहला ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 16 जून 2009 को हुआ था। मिस्र, ईरान, सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, इथोपिया और अर्जेंटीना के ब्रिक्स में शामिल होने से मध्य पूर्व अफ्रीका व दक्षिण अमेरिका में इस समूह का प्रतिनिधित्व बढ़ गया है। इसकी पूर्ण सदस्यता जो है एक जनवरी 2024 से प्रभावी होगी दक्षिण अफ्रीका पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस देश में नगलेरिया फाउलेरिया या ब्रेन ईटिंग अमीबा का पहला मामला पाया गया है? तो यह किस देश में पाया गया है? पहला मामला जो है यह दक्षिण कोरिया में पाया गया है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है इसका। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि नगलेरिया फाउलेरिया या फिर कहीं से ब्रेन, ब्रेन ईटिंग अमीबा जब नाक से शरीर में प्रवेश कर लोगों को संक्रमित करता है, यह नाक से प्रवेश करता है लोगों में। यह आमतौर पे तब होता है जब लोग तैरने जाते हैं या फिर गोताखोरी करते हैं, यानी कि यह जो ब्रेन ईटिंग अमीबा है यह पानी से होता है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्या है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा पीएम विश्वकर्मा योजना लॉन्च किए हैं, तो यह कब लॉन्च किए हैं? पीएम विश्वकर्मा योजना जो है यह अपने बर्थडे पे लॉन्च किए हैं, उनके जन्म दिवस पे 17 सितंबर 2023 को, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है इसका। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 17 सितंबर को विश्वकर्मा जयंती के अवसर पर पीएम विश्वकर्मा योजना की शुरुआत की है। और बता दें यह पीएम विश्वकर्मा योजना क्या है, इसके तहत देखिए इसमें जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस योजना को पारंपरिक शिल्प में लगे लोगों को समर्थन और कौशल प्रदान करने के लिए दृष्टिकोण से यह शुरू किया। इसमें बता दें जितने भी निम्न कोटि के लोग हैं, जैसे कि लोहार हो गए, जो भी छोटे-छोटे वर्गों के हैं गए, उस, उसको जो है यह प्रोत्साहित करेंगे और उसमें जो है उनको ऋण प्रदान करने के लिए यह योजना शुरू किया गया है, पीएम विश्वकर्मा योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्या है कि प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय जो लोकतंत्र दिवस है, डेमोक्रेसी डे, यह सेलिब्रेट कब किया जाता है दोस्तों? 15 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है इसका, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए इसका दोस्तों क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस प्रतिवर्ष 15 सितंबर को मनाया जाता है, है ना। और इसका थीम क्या है? अगली पीढ़ी को सशक्त बनाना है। क्या है थीम दोस्तों? अगली पीढ़ी को सशक्त बनाना है, empowering, empowering the next generation, है ना। लोकतंत्र दिवस का मुख्य उद्देश्य पूरे विश्व में लोकतंत्र को बढ़ावा देना है। इस दिवस को संयुक्त राष्ट्र ने 2007 में घोषित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए दोस्तों, मास्टर कार्ड इंडिया के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो कौन बने दोस्तों? रजनीश कुमार बने, हैं ना। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है इसका, रजनीश कुमार।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ये दोस्तों, नेक्स्ट है कि देश की सबसे बड़ी एलईडी स्क्रीन किस बिल्डिंग में लगाई गई है? तो किस बिल्डिंग में लगाई गई है? यशोभूमि में लगाई है। राइट आंसर ऑप्शन बी है इसका, है ना। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, यह इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन और, और एक्सपो सेंटर है, है ना। यह इंडियन, यह इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन और एक्सपो सेंटर है। इसमें भारत का सबसे लंबी बड़ी, सबसे बड़ी जो है एलईडी स्क्रीन लगाई गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 17 सितंबर 2023 को इंडिया इंटरनेशनल कन्वेंशन और एक्सपो सेंटर यशोभूमि के पहले पार्ट का इनोग्रेशन किया है, है ना। यह दिल्ली के द्वारका में बना है, दिल्ली के द्वारका में बना है। पूर-, पूरा बन जाने के बाद दुनिया का सबसे बड़ा माइक सेंटर होगा। माइक यानी कहने का मतलब है meeting initiatives conference and exhibition centre होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि हाल ही में 4 रनवे वाला भारत का पहला एयरपोर्ट कौन बना है? तो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट बना है। राइट आंसर ऑप्शन ए है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है दोस्तों कि दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे 4 रनवे वाला भारत का पहला हवाई अड्डा बन गया है। नागरिक उड्डयन मंत्री जो है ज्योतिरादित्य सिंधिया ने हवाई अड्डे के चौथे रनवे का उद्घाटन किए हैं, जिससे प्रतिदिन लगभग 1400 से 1500 हवाई, हवाई यातायात से बढ़कर प्रतिदिन लगभग 2000 हवाई यातायात हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हाल ही में राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक किसने जारी किया है? तो राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक जो जारी करने वाला कौन सा है? नीति आयोग जारी किया है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है, नीति आयोग। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है दोस्तों कि जो नीति आयोग के राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक एक प्रगति संबंधी जो समीक्षा 2023 के अनुसार वर्ष 2015 से 16 से 2019 से 21 की अवधि के दौरान रिकॉर्ड 13.5 करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से मुक्त हुए हैं। नीति आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है दोस्तों? तो जो प्रधानमंत्री होते हैं वो नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। इसकी स्थापना कब होती है दोस्तों? 2015 में होती है, है ना। 2015 से लागू होता है, ऐसे स्थापना होती है 2014 में, क्योंकि 2014 में जो है यह योजना आयोग का समापन होता है। उस समय से नीति आयोग शुरू होता है। उस समय पहली बार अध्यक्ष बने थे नरेंद्र मोदी, है ना। नीति आयोग के उपाध्यक्ष अभी वर्तमान में कौन है? डॉक्टर सुमन बेरी है। और नीति आयोग के सीईओ कौन है? तो बी वी आर सुब्रमण्यम है अभी वर्तमान में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि ओडिशा के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस न्यूज़ एंकर को लॉन्च किया गया, इसका नाम क्या है? तो आर्टिफिशियल जो है इसका नाम क्या है दोस्तों? इसका नाम जो है लीसा रखा गया है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है इसका, न्यूज़ एंकर जो है ओडिशा का। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि ऑस्ट्रेलिया के किस शहर ने कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 की मेज़बानी से हटाने का फैसला लिया है? तो यह कौन सा शहर जो है मेज़बान से हटने का फैसला कर लिया है? यह जो है विक्टोरिया है, है ना। विक्टोरिया सिटी जो है पहले यहीं पे होने वाला था, जो नेक्स्ट होने वाला है कॉमनवेल्थ गेम 2026 में ऑस्ट्रेलिया के, अब यह जो है मना कर दिया है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए इससे जुड़ा, विक्टोरिया के प्रीमियम जो है डैन एंड्रयूज ने कहा कि उसका राज्य इसके आयोजन में खर्च होने वाले करीब सात अरब ऑस्ट्रेलियन डॉलर के लिए तैयार नहीं है। बारह दिवसीय कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 का आयोजन विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया जाना प्रस्तावित था, लेकिन अब इसे हटा दिया गया, कैंसिल कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हाल ही में चीन को पीछे छोड़ते हुए दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश कौन बन गया है? तो यह देश बन गया है दोस्तों भारत बन गया है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए इसे क्या है कि विश्व जनसंख्या समीक्षा जो है के अनुसार भारत ने दुनिया के सबसे अधिक आबादी वाले देश के रूप में चीन को पीछा छोड़ दिया है। सितंबर 2023 तक भारत की जनसंख्या अप्रोक्स कितना है? एक सौ तिरासी दशमलव सात करोड़ थी, है ना। कितना था दोस्तों? लगभग में एक सौ तिरासी, लगभग समझिए एक सौ चौवालीस करोड़ है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि हाल ही में विश्व बैंक के चौदहवें अध्यक्ष के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो यह कौन संभाले हैं? अजय बंगा संभाले हैं ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, वर्ल्ड बैंक के बारे में बता दें आपको, स्थापना होती है 1945 में, मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी और अध्यक्ष है अजय बंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भिंड भिवंडी ने हाल ही में भिवंडी में भारत का पहला कार्बन मुक्त गांव विकसित किया जा रहा है। तो यह किस राज्य में विकसित किया जा रहा है? महाराष्ट्र में विकसित किया जा रहा है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि हाल ही में महाराष्ट्र राज्य के भिवंडी में भारत का पहला कार्बन मुक्त गांव विकसित किया जा रहा है। इसका पहल का, इस पहल का उद्देश्य है कि ग्रामीण क्षेत्रों में ऊर्जा का सबसे प्रभावी और स्वच्छ स्रोत बनाने और कार्बन इमिशन को कम करने के लिए सामर्थ्य बढ़ाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हाल ही में दिलीप ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीत लिया है? तो यह दक्षिण क्षेत्र जीत लिया है, साउथ जोन ने जीता है। राइट आंसर ऑप्शन डी है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है दोस्तों कि दक्षिण क्षेत्र में दिलीप ट्रॉफी 2023 का खिताब जीत लिया है। दक्षिण क्षेत्र ने दिलीप ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है, उप विजेता बना है पश्चिमी क्षेत्र। 2023 जो है दिलीप ट्रॉफी का कैमा संस्करण था? यह जो है साठवां संस्करण था, है ना। साठवां संस्करण दिलीप ट्रॉफी का था, जो क्रिकेट में खेला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या है कि विश्व आर्थिक मंच शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ पर आयोजित हुआ है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम समिट 2023 कहाँ पे आयोजित हुआ है दोस्तों? स्विट्जरलैंड के दावोस में हुआ है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। इस बार का थीम क्या है दोस्तों? Cooperation in a fragment fragmented world है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किस रियासत के आखिरी निजाम के पोते मुकरम जाह का निधन हो गया है? किस किस रियासत के आखिरी निजाम के पोते मुकर्रम जाह का निधन हो गया है? यह जो हैदराबाद रियायत के है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए दोस्तों, हैदराबाद के आखिरी और आठवें निजाम नवाब मीर बरकत अली खान वालासन मुकर्रम जाह बहादुर का निधन हो गया है। वे पिछले एक दशक से तुर्की में ही रह रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार किस राज्य में सबसे अधिक गरीबी है? तो किस राज्य में है दोस्तों? बिहार राज्य में सबसे ज़्यादा गरीबी है। यह नीति आयोग ने रिपोर्ट जारी किया है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए दोस्तों, नीति आयोग ने देश का पहला मल्टी डायमेंशनल पावर्टी इंडेक्स यानी बहुआयामी गरीबी सूचकांक जारी किया है। नेशनल इंडेक्स के मुताबिक बिहार जो है देश का सबसे गरीब राज्य है, जहां पे लगभग बावन प्रतिशत आबादी है। इसके बाद झारखंड बयालीस प्रतिशत गरीबी में है। उसके बाद जो है उत्तर प्रदेश सैंतीस प्रतिशत, लगभग अड़तीस प्रतिशत गरीबी है। मध्य प्रदेश में लगभग सैंतीस प्रतिशत। केरल इस मामले में सबसे अच्छा है और लिटरेरी रेस भी देखा जाए तो केरल का सबसे टॉप रहता है भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में मेगा वृक्षारोपण अभियान शुरू किसने किया है? तो यह किसने शुरू किया है दोस्तों? उत्तर प्रदेश शुरू किया है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए क्या है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने एक मेगा वृक्षारोपण अभियान शुरू किया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने 35 करोड़ से भी अधिक पौधे लगाने का लक्ष्य रखा है। मेगा वृक्षारोपण अभियान का विषय जो है पेड़ लगाओ पेड़ बचाओ। मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी ने बिजनौर को जो है बिजनौर के विदुर कुटीर आश्रम में पौधारोपण का अभियान शुरू किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि वित्त मंत्री जो है निर्मला सीतारमन ने कहाँ जीएसटी भवन का उद्घाटन की है? तो जीएसटी भवन कहाँ पे बना है दोस्तों? अगरतला में बना है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है इसका। इसे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने त्रिपुरा की राजधानी अगरतला में जीएसटी भवन का उद्घाटन किए हैं। जीएसटी भवन आम नागरिकों को जीएसटी से संबंधित मामलों तक बेहतर पहुंच प्रदान करेगा और अधिकारियों के साथ उनकी बातचीत की सुविधा भी प्रदान करेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दृष्टिबाधित लोगों के लिए दृष्टिहीनता दृष्टिहीनता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? भारत का पहला राज्य कौन बना है दोस्तों? राजस्थान बना है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है इसका। इससे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, राजस्थान जो है अंधता नियंत्रण करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। राजस्थान में अंधता नियंत्रण पॉलिसी लागू की गई है। देश में पहली बार राजस्थान सरकार के द्वारा राइट टू साइट विजन के उद्देश्य के साथ अंधता नियंत्रण पॉलिसी को लागू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में कोप 28 के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो कोप 28 के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है सुल्तान अहमद अल जाबेर को नियुक्त किया गया है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, सुल्तान अहमद अल जाबेर को कोप 28 के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। संयुक्त अरब अमीरात 30 नवंबर से 12 दिसंबर 2023 तक एक्सपो सिटी दुबई में जो है कोप 28 की मेजबानी करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में भारतीय मूल को मनप्रीत मोनिका सिंह ने किस देश में पहली महिला सिख न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? यह किस देश में ली है? संयुक्त अरब, संयुक्त राज्य अमेरिका में, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन इसका सी है। संयुक्त राज्य जो है अमेरिका में मनप्रीत मोनिका सिंह ने यह सिख न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि भारतीय मूल की मनप्रीत मोनिका सिंह ने अमेरिका में पहली महिला सिख न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। मनप्रीत मोनिका सिंह ने टेक्सास में हैरिस काउंटी हैरिस काउंटी न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में न्यूनतम आय की गारंटी विधेयक पारित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो यह पहला राज्य बन गया है राजस्थान, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए कि विधानसभा में राज्य राजस्थान न्यूनतम आय गारंटी विधेयक 2023 को पारित कर दिया। इसके साथ राजस्थान इस विधेयक को पेश करने वाला पेश करने वाला पहला राज्य बन गया है। राजस्थान अब सभी ग्रामीण और शहरी परिवारों के लिए एक साल में 125 दिन सुनिश्चित रोजगार मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुस्तक अजय टू योगी आदित्यनाथ के लेखक कौन है? अजय टू योगी आदित्यनाथ के लेखक जो हैं यह शांतनु गुप्ता हैं। शांतनु गुप्ता जो है अजय टू योगी आदित्यनाथ पुस्तक के लेखक है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भारत में दूसरे सबसे लंबे समय तक पीएम पद पर रहने वाले मुख्यमंत्री कौन बन गए हैं? सीएम पद पर रहने वाले मुख्यमंत्री कौन बने हैं दोस्तों? यह जो है नवीन पटनायक है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन डी है। नवीन पटनायक जो है यह किस राज्य के दोस्तों? बता दें आपको ओडिशा राज्य के, ओडिशा राज्य के मुख्यमंत्री है वर्तमान में। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, नवीन पटनायक जो है भारत में किसी राज्य के दूसरे सबसे लंबे लंबे समय तक सेवा देने वाले, सेवा सेवा करने वाले मुख्यमंत्री बने नवीन पटनायक अब जो है सिक्किम के पवन कुमार चामलिंग के बाद यह दूसरे स्थान पे है ना। चामलिंग सबसे ज़्यादा दिनों तक मुख्यमंत्री है, उसके बाद जो है नवीन पटनायक का नंबर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि हाल ही में किस शहर में वाटर एटीएम लॉन्च किया है? किस शहर में वाटर एटीएम लॉन्च किया गया है? दिल्ली में लॉन्च किया गया है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है इसका। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, दिल्ली के मुख्यमंत्री जो है अरविंद केजरीवाल ने हर घर तक साफ और स्वच्छ पानी पहुंचाने का प्रतिनिधित्व जताई है। दिल्ली जल मंत्री वर्तमान में कौन है? सौरभ भारद्वाज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? तो यह जो है 26 जुलाई को मनाया जाता है। राइट आंसर ऑप्शन बी है। उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था कारगिल युद्ध। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए दोस्तों, कारगिल विजय दिवस जो है छब प्रतिवर्ष 26 जुलाई को कारगिल युद्ध के शहीद सैनिकों को श्रद्धांजलि देने और भारतीय सशस्त्र बलों को अदम्य भावना और समर्पण का जश्न मनाने के लिए पूरे भारतवर्ष में मनाया जाता है यह। और कारगिल के 60 दिनों तक चला। कारगिल युद्ध कितने दिनों तक चला था दोस्तों? दो महीना तक चला था। यह युद्ध जो है 26 जुलाई 1919 को 1999 को खत्म हुआ था, जिसके बाद 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि राज्य में 2070 तक नेट जीरो लक्ष्य हासिल करने के लिए विजन डॉक्यूमेंट जारी किया गया है। किस राज्य ने 2070 तक नेट जीरो लक्ष्य हासिल करने के लिए विजन डॉक्यूमेंट जारी किया है? झारखंड ने जारी किया है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए है। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, झारखंड राज्य सरकार ने के वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन विभाग ने 2070 तक नेट जीरो शून्य लक्ष्य हासिल करने के लिए एक विजन दस्तावेज जारी किया है। इस विजन दस्तावेज का मुख्य उद्देश्य क्या है? राज्य में आर्थिक विकास, समावेशिता और सामाजिक प्रगति को बढ़ावा देने के लिए एक रोड मैप तैयार किया करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का नाम लोगो बदल गया है? नाम तो नहीं, उसका लोगो बदल गया है। तो यह किस सोशल मीडिया का है दोस्तों? यह जो है देखने से पता चल रहा है ये ट्विटर का है ना। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन बी है। पहले क्या था दोस्तों, ये ब्लू चिड़िया थी, अब जो है यह एक्स हो गया है इसका अब लोगो है ना। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, ट्विटर का स्थापना होता है इक्कीस मार्च 2006 को होता है। मुख्यालय कहाँ पे है? कैलिफोर्निया में है। सीईओ कौन है वर्तमान में? लिंडा याकारिनो। और इसे खरीदे कौन है? तो इसे खरीदे हैं एलन मस्क। कितने में दोस्तों? चौवालीस मिलियन डॉलर में इसको खरीदे हैं ना।
चौवालीस बिलियन डॉलर में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि किस देश ने मधुमक्खियों के लिए दुनिया के पहले टीके के उपयोग की मंजूरी दी है? तो यह कौन सा देश है दोस्तों? यह देश जो है अमेरिका है ना। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन सी है। इसे जुड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, यह अमेरिकी फूल ब्रूड रोग से होने वाली मौत को रोकने के लिए बनाया गया था। यह टीका शुरू में वाणिज्यिक मधुमक्खी पालकों के लिए उपलब्ध होगा और इसका उद्देश्य जो है बैक्टीरियम पैनीबैसिलस लार्वा के कारण होने वाली अमेरिकी फूल ब्रूड बीमारी से बचाव करना है इसका, है ना। देखिए आप लोगों के लिए टेस्ट क्या है दोस्तों कि चंद्रमा चांद पर चंद्रयान थ्री के लैंडिंग पॉइंट का नामकरण क्या किया गया है। तो जहाँ पे चंद्रयान थ्री जो है चंद्रमा पर लैंडिंग किया है उसका नाम क्या किया गया है आपको बताना है कमेंट सेक्शन में ना। उसका नाम क्या है? भारत शक्ति पॉइंट है, तिरंगा पॉइंट है, शिव शक्ति पॉइंट है या देव शक्ति, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। एक और क्वेश्चन है दोस्तों कि रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ कौन बनी है? जया वर्मा सिन्हा या डॉक्टर सोनाली घोष या फिर अनुप्रिया पटेल या फिर अपूर्वा श्रीवास्तव? इसे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। आशा है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा, अपने दोस्तों में इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।